हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आई होप आप सभी मस्त होंगे और अपनी अपनी पढ़ाई अच्छे से कर रहे होंगे। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ने वाले एक न्यू लेसन, बट उससे पहले मैं आपको कुछ दिखाने वाली हूँ। ये देखिए, ये क्या है? ये क्या का पेड़ है? ये तो मैंगो ट्री है। और ये देखिए, मैंगो कच्चा है पहले, फिर वो पक रहा है और फिर वो पेड़ से नीचे गिर रहा है और उसे उठाकर हम खा लेते हैं, है ना। मैंगो खाना किसे किसे पसंद है? आई थिंक सारे बच्चों को मैंगो खाना बहुत ही अच्छा लगता है, है ना। अब ये देखिए, ये क्या आ गया? ये तो केले का पेड़ है और केले के लीफ कितने बड़े-बड़े होते हैं ना, इसका भी हम यूज करते हैं। मैं आगे आपको बताऊंगी इसका यूज हम कैसे करते हैं। और नेक्स्ट है कोकोनट। कोकोनट का ट्री आपने देखा है? कोकोनट का ट्री बहुत ही लंबा होता है और कोकोनट पानी पीने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होता है। और इसके अंदर जो ये देखिए मलाई होती है, ये भी खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो है ना सारे पेड़ बहुत ही यूजफुल। इनके फल भी हम खाते हैं, इनके लीफ का भी हम यूज करते हैं। तो क्या हमें पेड़ को कट करना चाहिए? नहीं। और जब हम किसी और को भी देखते हैं ना पेड़ को कट करते हुए, तो हमें उन्हें रोकना चाहिए और बताना चाहिए पेड़ हमारे लिए कितने यूजफुल होते हैं। तो मैं आपको पेड़ों के बारे में इसलिए बता रही हूँ क्योंकि आज हम पढ़ने वाले हैं लेसन सबसे अच्छा पेड़, जिसमें हम बहुत सारे पेड़ों के बारे में पढ़ेंगे। तो क्या आप सभी रेडी हो? तो अपने बुक को ओपन कीजिए जल्दी जल्दी और आइए मेरे साथ पढ़ने के लिए। तो यहाँ एक स्टोरी है, आइए हम पढ़ते हैं, देखते हैं उस स्टोरी में क्या बताया गया है। तीन भाई थे। एक दिन सुबह के समय तीनों नए घरों, घरों की तलाश में निकल पड़े। तलाश मतलब खोज। गरम-गरम धूप में वे सड़क पर चलते चले गए। गरम-गरम धूप मीन्स बहुत तेज धूप थी। थोड़ी देर में आम का एक बड़ा पेड़ आया। उसके नीचे ठंडी छां थी। छां मीन्स छाया थी। आपने भी देखा होगा ना, जब आप चलते हो धूप में और पेड़ आती है बीच में, तो आप उसके पेड़ के नीचे रुककर आराम करते हो, तो आपको ठंडी हवा लगती है, छाया लगती है। तो तीनों भाई उसके नीचे आराम करने लगे। आराम मीन्स रेस्ट करने लगे। पेड़ के पके आम तोड़ तोड़ कर वे मीठा मीठा रस चूसने लगे। तो आम कैसा होता है? बहुत ही जूसी होता है, है ना। बड़े भाई ने कहा, भाई मुझे तो यही जगह पसंद है, आम के पेड़ से बढ़कर क्या हो सकता है। तो उसे आम का पेड़ का जो जगह था वो उसे बहुत पसंद आया। उसने कहा, आम कच्चे होंगे तो हम अचार बनाएंगे। अचार मीन्स पिकल। और जब वे पक जाएंगे तो हम मीठे मीठे आम खाएंगे।
आपने देखा होगा आपके घरों में भी आम का अचार होता होगा, है ना, जिसे हम राइस दाल के साथ खाते हैं, पराठे के साथ खाते हैं, चपाती के साथ खाते हैं और बहुत ही चटपटा लगता है। और जब हम आ, जब आम पक जाता है तो हम उसे कट कट कर खाते हैं। हम मैंगो जूस भी पीते हैं, मैंगो शेक भी पीते हैं। तो है ना ये बहुत ही अच्छा फ्रूट। कुछ आम हम बाद में खाने के लिए सुखा कर रख लेंगे। तो बड़े भाई को आम का पेड़ की जो जगह थी वो बहुत अच्छी लगी, क्योंकि वो उसने सोचा कि मैं आम के पेड़ से बहुत कुछ कर सकता हूँ। तो देखिए आगे क्या होता है, हम देखते हैं स्टोरी में। पहले भाई ने आम के पेड़ के नीचे एक झोपड़ी बनाई, मीन्स छोटा सा हाउस बनाया और वह वहीं ठहर गया। लेकिन उसके भाई वहाँ नहीं ठहरे, वे आगे चल पड़े। चलते चलते उन्हें केले के कुछ पेड़ मिले। तभी आसमान से एक बादल गुजरा, बादल मीन्स क्लाउड। टप टप पानी बरसने लगा। दोनों भाइयों ने केले का एक एक पत्ता काट लिया, उसके साय में उन पर पानी नहीं गिरा। तो ये देखिए पिक्चर में आपको मैंने पहले भी दिखाया ना, आम का लीफ, बनाना का जो लीफ होता है वो बहुत बड़ा होता है। तो उन्होंने उसे कट कर लिया और जैसे हम अम्ब्रेला को रखते हैं ना जब बारिश होती है या धूप होती है, तो वैसे ही उन्होंने बनाना के लीफ को अपने सर के ऊपर रख लिया, जिससे वे बारिश के पानी से बच गए। तो कितना अच्छा यूज है ना बनाना के लीफ का। जरा देर में बादल चला गया, बारिश रुक गई। दूसरे भाई ने कहा, बड़ी भूख लगी है। मुझे भी, तीसरे भाई ने कहा। दोनों ने केले का एक पत्ता चीरा, चीरा मीन्स कट करा। उन्होंने एक एक टुकड़े पर खाना परोसा और दोनों ने भरपेट खाना खाया। तो उन्होंने सेम ऐसा ही एक एक और लीफ कट करा और उस पर अपना खाना रखा, क्योंकि वो बहुत दूर आना था ना उन्हें, तो वो अपने घर से खाना लेकर भी आए थे। तो उन्होंने इस लीफ पर अपना खाना परोसा और फिर खाना खाया। इसके बाद एक एक केला भी खाया। फिर उन्होंने ट्री से, पेड़ से एक एक केला तोड़कर भी खाया। तो केले के पेड़ का कितना यूज हुआ, उसके लीफ का भी यूज हुआ, केले को भी उन्होंने खा लिया। और आपको पता है कच्चे केले की हम सब्जी भी बनाते हैं और उसे खाते हैं, जो बहुत ही टेस्टी लगती है। आपने जरूर खाया होगा, किस किस ने खाया है मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। आगे हम देखते हैं क्या होता है। दूसरे भाई ने कहा, मैं तो यहीं घर बनाऊँगा, केले के पेड़ से अच्छा क्या होगा, बढ़िया केले खाने को मिलेंगे, उनकी सब्जी बनाएँगे, कुछ केले हम बेच देंगे, उनके पैसे से हम चावल खरीद लेंगे और केले के पत्ते भी काम आएँगे। तो देखिए उसने कितना कुछ सोच लिया इतनी देर में। कच्चे केले का वो सब्जी बनाएगा, पके केले को खा लेगा और उसे बेचकर जो पैसे आएँगे उससे वो चावल भी खरीद लेगा। इसलिए दूसरे भाई ने वहीं अपनी झोपड़ी बना ली। मगर तीसरा भाई आगे बढ़ता चला गया। चलते चलते उसे नारियल का एक पेड़ मिला, मीन्स कोकोनट का एक पेड़ मिला। यहाँ देखिए पिक्चर में पेड़ बड़ा लंबा और पतला था। तीसरे भाई ने कहा, कैसी प्यास लगी है। तो चलते चलते उसे प्यास लग गई थी।
टप, एक नारियल ज़मीन पर टपक पड़ा। तीसरे भाई ने अपना चाकू निकाला, खरखर नारियल की जटाएँ साफ़ हो गई। आपने देखा होगा नारियल के ऊपर ब्राउन कलर के हेयर जैसे होते हैं, जिसे जटाएँ बोलते हैं। फिर उसने नारियल के छिलके में छोटा सा छेद किया और उसका ठंडा मीठा पानी पिया। नारियल के पेड़ की छोटी सी छां। तो नारियल के पेड़ में आपको इतनी ज्यादा छाया तो नहीं मिलेगी, बट थोड़ी बहुत तो मिलती, क्योंकि उसके पेड़ इतने बड़े नहीं होते, उसके पत्ते इतने बड़े नहीं होते हैं। तो वो पानी पिया और फिर वहीं पे बैठ गया। तीसरा भाई उसी छां में बैठ गया और सोचने लगा। तो क्या सोच रहा था वो, आइए देखते हैं। आम का पेड़ बहुत बढ़िया होता है और आम भी बड़ा अच्छा फल है। केले का पेड़ बड़े काम का होता है और केला खाने में अच्छा होता है। तो आम भी अच्छा है, केला भी अच्छा है। फिर वो क्या सोचता है, पेड़ नीम का भी अच्छा होता है, उसकी दातुन बड़ी अच्छी रहती है। तो नीम नीम का पेड़ किसने किसने देखा है मुझे बताइए। नीम का पेड़ मेडिसिनल, उसके बहुत सारे यूज होते हैं। उसकी जो पतली पतली ब्रांच होती है ना, उसका हम दातुन भी यूज, दातुन के जैसे भी हम उसको यूज करते हैं। दातुन मीन्स ब्रश के जैसे। घर में कोई बीमार हो तो लोग नीम की टहनियां दरवाजे पर लटका देते हैं। मेरे पास नीम का पेड़ हो तो मैं उसकी टहनियां बेच सकता हूँ और पेड़ मुझे ठंडी छां भी देगा। और अगर कहीं मेरे पास रबड़ का पेड़ होता तो मैं अपना चाकू निकालकर पेड़ की छाल में एक लंबा चीरा लगा देता। तो आपको पता है ना, रबड़ के पेड़ से हम रबड़ बनाते हैं। चीरे के तले में एक प्याला रख देता, पेड़ के दूधिया रस को मैं प्याले में भर लेता, रस को पकाकर मैं रबड़ बना लेता। रबड़ मीन्स इरेजर। रबड़ मैं बेच देता। रबड़ से लोग गुब्बारे, टायर और तरह तरह की चीजें बना लेते हैं। तो वो बैठ के सपना देख रहा था, सोच रहा था, ख्याली पुलाव बना रहा था कि मैं अगर ये पेड़ होता तो मैं ये कर लेता, अगर वो पेड़ होता तो मैं वो कर लेता। क्योंकि सारे पेड़ के यूज होते हैं, सारे पेड़ हमारे लिए बहुत ही यूजफुल होते हैं। फिर वो बोलता है अच्छे पेड़ों की क्या कमी है, नारियल के पेड़ की ही की ही सोचो। नारियल की जटाओं को काट कर मैं मोटी डोरियाँ बना सकता हूँ। तो नारियल के, आपने देखा होगा नारियल के ऊपर जो ब्राउन ब्राउन से हेयर होते हैं, जिन्हें हम जटा बोलते हैं, उसको कट करके डोरी रस्सी बनती है, रोप बनती है। और डोरियों से मैं मजबूत चटाइयाँ भी बना सकता हूँ और उन रस्सियों से, उन रोप से चटाई भी बनती है, बैग्स भी बनते हैं। रस्सियों और चटाइयों को मैं शहर के बाजार में बेच सकता हूँ। बाजार मीन्स मार्केट। मैं नारियल का पानी पी सकता हूँ, मैं नारियल की गरी खा सकता हूँ और कुछ गरी सुखाकर मैं खोपरा भी तैयार कर सकता हूँ।
तो बच्चों, कितने सारे यूज है नारियल के। आप नारियल को ऐसे भी कट करके खा सकते हो, हम आपने देखा होगा, आपने खाया भी होगा और बहुत ही वो मीठा लगता है। अगर हम नारियल को सुखा देते हैं तो वो गरी बन जाता है, जिसको हम तराश कर उसे कट कर कर हम ऐसे भी खाते हैं ड्राई फ्रूट के जैसे, या फिर हम उसकी चटनी बनाते हैं, है ना। तो वो भी ये सब बैठे बैठे सोच रहा था, कुछ गरी सुखाकर मैं खोपरा भी तैयार कर सकता हूँ। खोपरे को पेर कर मैं गोले का तेल निकाल सकता हूँ। गोले का तेल साबुन और कितनी ही चीजें बनाने के काम आता है। तो नारियल को जो सुखाकर उसका जो गोला होता है, सूखा हुआ नारियल, ड्राई नारियल, उससे साब उसके तेल से साबुन और बहुत सारी चीजें बनती हैं। नारियल के छिलके को साफ करके कटोरी और प्याले बना सकता हूँ। और जो उसका अपर कवर होता है, आउटर कवर होता है, उसको सुखाकर उसे थोड़ा क्लीन करके और उसके कटोरे भी बनाए जा सकते हैं। ठीक तो है, मेरे लिए तो यही पेड़ सबसे अच्छा है, मैं तो इसी के नीचे घर बनाऊँगा। तो उसे नारियल का पेड़ सबसे अच्छा लगता है और वो उसके नीचे ही अपना घर बनाता है। इसलिए तीसरे भाई ने नारियल के तले अपनी कुटिया बनाई। कुटिया मीन्स स्मॉल हाउस, और मजे से रहने लगा। तुम्हारे लिए कौन सा पेड़ सबसे अच्छा है वो आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको कौन सा पेड़ सबसे अच्छा लगता है और क्यों अच्छा लगता है। ओके, मैं वेट करूँगी आपके आंसर का। अगर आपको लेसन समझ में आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में इसके क्वेश्चन आंसर के साथ। Bye bye.